ग्यान्द टरेजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि यदि आपका पार्टनर उम्र में आपसे छुटा है तो कुछ गल्तियां हैं जो आपको नहीं करनी है और इन बातों को गल्ती से भी इग्नोर नहीं करना है जो आपको बताने जा रहा हूं देखिए प्यार की कोई उम्र नहीं होती है ये बात सर्फ फिल्मों में ही नहीं बलकि असल जंदेगी पर भी स्टिक बैठती है किसी रिलेशन्शिप में लड़का बड़ा होता है तो किसी में कभी कभी लड़की भी बड़ी होती है लेकिन जिस relationship में लड़कियां बड़ी होती है वो कुछ खास ही होते है उन्हें कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी हो जाता है और अगर आपने एक बार इन बातों का ठीक तरीक से ध्यान रख लिया तो आपका relationship वर्ल्ड बेस्ट relationship बनने से कोई नहीं रोख सकता है ख्यार लखे कि अगर आपका partner आपसे छोटा है तो कई बार आप दोनों की सोच टकरा सकती है और लड़ाई भी हो सकती है तो इसलिए जरूरी है कि ऐसे समय में आप समझदारी से खाम लें और शान्त हो जाएं अगर आपका partner उमर में आप से छोटा है तो इसका ये मतलब नहीं कि उसके समझदारी पर आप हमेशा शक करें और से हर पल ये अहसास दिलाएं कि वो उमर में आप से छोटा है बॉस बनने की कोशिश कभी नहीं करें इससे आपके partner का जो manhood है वो hurt हो सकता है और लड़ाई जगरे की problem हो जाती है जिम्मेदारियों को मिल्जल कर उठाना एक समझदारी का काम होगा इसलिए घर की छोटी छोटी जिम्मेदारियां उन्हें हो उठाने दे अगर आपका partner उमर में आप से छोटा है तो याद रखें कि उसे ये बात बार बार ना बुलें नहीं तो एक बार अगर misunderstanding हो जाएगी तो relationship कमजोर हो जाता है partner की कम उमर आपके लिए कई बार चिंता के विशेर सकती है इसलिए से जादा से जादा एक दूसरी को समझने की कोशिश करें जब आप अपने से कम उमर के partner को date करते हैं तो आपकी life बहुत रुमांचिक हो जाती है 20-25 साल की उमर में लड़कों को घुमरे फिरने का बड़ा शौक होता है तो इसी बाहरे आप enjoy भी कर दे सकती है कम उमर के लड़के आपके achievements पर खुश होते हैं क्योंकि ओभी बाहरी competition के दौर से गुजर रहे होते हैं तो ऐसे में आपकी छोटी सी achievements भी उनके लिए बहुत माइने रखती है couples के बीच ego लड़ाई की एक बड़ी वश्र होती है जब आप अपने से छोटी उमर के लड़के को date करती है तो ऐसा कमी होता है कम उमर के लड़के से शायिक संबंद बनाते से में उस्सा में कोई कमी नहीं आती है तो ऐसे में शायिक संबंद को लेकर आप अपने इक्षाएं जाहिर कर सकते हैं यदि आपका partner आप से छोटा है तो ऐसे में chances बहुत कम हो जाते हैं कि उनका कोई पिछला जिसाब किता बाकी रहा होगा तो ऐसे में आपको ये डर नहीं रहता है कि पुराना प्यार लोट सकता है प्यार में पज़सिव होना आम बात है तो उस पर यदि आपके partner का कोई पिछला relation रह चुका है तो हर से में डर बना रहता है कि कहीं पुराना प्यार जाग नहीं जाए जब आप उमर में छोटे लड़की को डेट करते हैं तो आपको प्यार करते हैं इसमें एहसास नहीं होता है कि वो आपको लेकर judgmental हो जाएगा तो आप एकदम बिंदास तरीके से प्यार करते हैं कम उमर के लड़की को डेट करने का सबसे बड़ा फायदा ही है कि आप उनके साथ बहुत रिलाक्स रह सकते हैं आपको लाइफ टफनी लगती है और सब कुछ आसानी से हो जाता है तो धन्यवाद आप हमारी चैनल पर सब्स्ट्राइब करें और अपने कमेंड देशिए धन्यवाद